HELLO AND WELCOME FRIEND, मेरा नाम है जावेद, आप देख रहे हैं Helpfull Rasta यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ट्रेनों में अर्जेंट ट्रेवल करने के लिए स्कीम लॉन्च की गई थी tatkal ticket की। tatkal ticket लेकर के लोग ट्रेवल कर सकते थे, उनको कंफर्म सीट मिल जाती थी। हालांकि tatkal ticket book कर पाना irctc की वेबसाइट से या रेलवे काउंटर से काफ़ी ज़्यादा आसान नहीं है। साल 2014 में अक्टूबर के बाद से एक स्कीम लॉन्च की गई थी premium Tatkal, यानी कि तत्काल के दो भाग कर दिए गए थे, दो हिस्से कर दिए गए थे। tatkal ticket अलग कर दिया गया था और premium Tatkal अलग कर दिया गया था। premium Tatkal में जैसे जैसे सीट कम होती जाती है वैसे वैसे किराया बढ़ता जाता है। लेकिन premium Tatkal को बंद क्यों नहीं किया जा रहा है? जनहित में यह काफी खराब स्कीम है, इसके बारे में चर्चा करेंगे, तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखेगा, आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होगा और कुछ नई इंफॉर्मेशन मिलेगी। दोस्तों, tatkal ticket तक तो ठीक था, 200 से 250 सीटें होती थी एक ट्रेन के अंदर, उसके अंदर आप tatkal ticket book करते थे, कोई भी दिक्कत नहीं होती थी। लेकिन premium Tatkal तो खुले आम रेलवे की लूट है, रेलवे पूरी तरह से लूट रहा है। tatkal ticket और premium Tatkal में जमीन आसमान का फर्क है। tatkal ticket एक फिक्स प्राइस होता है और premium Tatkal जैसे जैसे सीट कम होती जाती है वैसे वैसे उसका किराया बढ़ता जाता है। premium Tatkal की अगर बात कर लें तो दो गुना से लेकर के पांच गुना तक premium Tatkal का किराया होता है। मान लीजिए कोई टिकट अगर छह सौ रुपए का है तो वो अट्ठारह सौ रुपए तक भी जा सकता है premium Tatkal के अंदर। स्लीपर क्लास का हो गया, सेम ऐसी एसी क्लास की अगर बात कर ले, कोई टिकट दो हजार रुपए का है तो वो बहत्तर सौ रुपए तक जाता है। आप खुद irctc की वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं और आप तो देखते ही होंगे अगर आप tatkal ticket book करते होंगे। दोस्तों, premium Tatkal स्कीम खुले आम आम जनता को लूटने का एक साधन है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, आपको बता दूं, एक आदमी एक सीट के लिए छह सौ रुपए दे रहा है और किसी को अगर अर्जेंट ट्रेवल करना है तो वही आदमी नौ सौ से एक हजार रुपए दे रहा है। ये तो सही था, कोई भी दिक्कत नहीं थी, तत्काल स्कीम तो चलिए कुछ ठीक है, लेकिन वही आदमी उसी सीट का किराया अट्ठारह सौ रुपए दे रहा है या फिर दो हजार रुपए दे रहा है, ये तो एक खुली आम लूट हो गई इंडियन रेलवे की तरफ से। दोस्तों, ऐसा नहीं होना चाहिए, जनहित में ये काफी ज्यादा बुरी स्कीम है। आम जनता भी इसके ऊपर काफी ज्यादा शिकायत करती रहती है। आए दिन आप न्यूज आर्टिकल में देखेंगे या कोई अदर वेबसाइट पे देखेंगे, लेकिन इसके ऊपर कभी कोई आवाज नहीं उठाता है, ना ही संसद में ना ही रोड के ऊपर कोई आवाज नहीं उठाता है। खुलेआम इंडियन रेलवे की लूट चल रही है, premium के नाम पर खुलेआम लूट हो रही है, जबकि सुविधा सेम है, कोई भी अलग सुविधा नहीं दी जाती है premium के नाम पर। और सबसे बड़ा फ्रॉड तो तब हो जाता है लोगों के साथ जब वो tatkal ticket कैंसिल कराते हैं। कैंसिल कराने पर जीरो रुपीज रिफंड होता है और उनकी सीट पर जबकि कोई और ट्रेवल करता है, क्योंकि आप अगर खुद ट्रेवल नहीं करेंगे और वो टिकट कैंसिल भी नहीं करते तो दो स्टेशन के बाद वो सीट किसी और को दे दी जाएगी, यानी कि उससे भी किराया वसूला जा रहा है और आपने जो टिकट कैंसिल किया उससे भी पूरा पैसा वसूला जा रहा है। इंडियन रेलवे का premium Tatkal स्कीम एक तरह की पूरी खुली लूट है, इसका बहिष्कार होना चाहिए दोस्तों, इसके ऊपर आवाज उठनी चाहिए और इसको जल्दी से जल्दी बंद करके सारे टिकट को नॉर्मल tatkal ticket में कर देना चाहिए। इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ऐसे ही अपडेट देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आए सबसे पहले वो आप तक पहुंच सके। Thank you so much for watching.